हेलो नमस्कार दोस्तों और साथियों, संघर्ष के सभी साथियों को मेरा नमस्कार। मेरा नाम सूरज वर्मा है। मैं भी आपकी तरीके से इस उनहत्तर हज़ार भर्ती जो हो रही है सहायक अध्यापक की, मैं भी उसका अभ्यर्थी हूँ। बेसिकली मैं आजमगढ़ ज़िले से हूँ और मेरा जो गुणांक है वो 72.7 बन रहा है। मैं देख रहा था फेसबुक पे कि तमाम हमारे भाई बहन इस चीज़ को लेकर के बार बार लिख रहे थे कि NCTE से आ, उनका जो अप्रूवल लेटर है बीएड या बीटीसी या जो कुछ भी, वो कहाँ से प्राप्त होगा। उन्हें तमाम समस्याएं आ रही थी। तो हम आप सबके इस चिंता को ध्यान में रखते हुए मैंने तुरंत जो है एक वीडियो बनाने की कोशिश की। इस वीडियो का मुख्य उद्देश्य सिर्फ हमारे उन भाइयों बहनों को आसानी प्रदान करनी है ताकि वो अच्छे तरीके से अपने काउंसलिंग को अंजाम दे सकें। दोस्तों और साथियों, भाइयों बहनों, अगर आप अपने NCTE के उस लेटर के अप्रूवल को लेना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत सिंपल सा तरीका है। आप अपने मोबाइल में जो भी ब्राउज़र यूज करते हैं, चाहे गूगल गूगल क्रोम है, चाहे मोजिला है, गूगल क्रोम में आप टाइप करेंगे N C T E dot G O V dot in, N C T E dot G O V dot in. जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक इंटरफेस आकर के खुलेगा। वहाँ पे आप जाएंगे डेटाबेस वाले ऑप्शन में, डेटाबेस लिखा होगा, मिला आपको? आप मेरे साथ कर सकते हैं। डेटाबेस ऑप्शन को जब क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आएगा रिकग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशंस, रिकग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशंस मिला। उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको जितने भी जोन हैं सब जोन आ जाएंगे। उसमें द्वारका दिल्ली का एड्रेस होगा, भुवनेश्वर का एड्रेस होगा, जयपुर का एड्रेस होगा। अब जैसे आप उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थी हैं और उत्तर प्रदेश के किसी कॉलेज से आपने बीएड किया हुआ है तो आप northern वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे जब आप, तो उसमें कम से कम 7600 समथिंग कॉलेज की लिस्ट आएगी। ध्यान दीजिए, 7600 समथिंग कॉलेज की लिस्ट आएगी और उस कॉलेज में आ, उसमें आपका अपना कॉलेज ढूंढना एक बहुत ही टेढ़ी खीर है। हालांकि वहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है कि किस ईयर में कौन सा कोर्स आपने किया और आपके कॉलेज का क्या नाम था। वहाँ पे जैसे ही आप अपना डिटेल डालेंगे, खुल करके विंडो आ जाएगी और आपका कॉलेज आ जाएगा। पर अमूमन जो भी हमारे भाई बहन इस तरह से कर रहे हैं, हमारे संघर्ष के साथ ही सभी लोग इसको किए होंगे, पर वहाँ से ऑप्शन नहीं आ रहा है। अगर आप अपने मोबाइल से कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे, आप अपने राइट साइड में सबसे ऊपर जाएंगे, एड्रेस बार के पास, जहाँ पे आपने वेबसाइट का एड्रेस टाइप किया था, वहाँ पे देखेंगे तो वहाँ पे तीन लग, तीन लाइनें बनी हुई हैं, बार बना हुआ है, ठीक है। वहाँ पे उसको जब खोलेंगे तो आपको आएगा Bookmarks, recent tab, history, download, translate, share, find in page. ये जो फाइंड इन पेज करके है उस पर आप क्लिक कर दीजिए, हो गया। फाइंड इन पेज जैसे आता है आप उस पर अपने कॉलेज का नाम डाल दीजिए, कॉलेज का नाम डाल के क्लिक कर दीजिए। कुछ भाई बहन हमारे ऐसे हैं जो बोलते हैं कि कॉलेज का नाम डालने से मेरा कॉलेज का नाम शो नहीं कर रहा है, तो आप कॉलेज का एड्रेस डाल सकते हैं। इस तरीके से आप वहाँ पे कॉलेज का नाम डालेंगे तो आपके राइट साइड में एक ऑप्शन आएगा शो, शो वाले पे क्लिक करेंगे तो तुरंत आपके उस कॉलेज पर जो NCTE का अप्रूवल लेटर है वहाँ पे पहले से पीडीएफ फाइल लोड होगी, उसको वहाँ से क्लिक कर देंगे, वो ओपन हो जाएगा और वहाँ से डायरेक्ट कंट्रोल पी करके या सेव करके आप वहाँ से प्रिंट आउट ले सकते हैं। कुछ भाई बहन ऐसे होंगे जिनके पास पीसी, पर्सनल कंप्यूटर या लैपटॉप होगा, उनके लिए भी मैं चीज़ें बता दूं कि अगर वो जैसे ही उनकी विंडोज़ खुलती है वो वहाँ पे जो बार बार बना हुआ है या तीन डॉट बने हैं वहाँ पे ना जाएं, बल्कि अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस एफ बटन दबा दें। ध्यान दीजिए, कंट्रोल प्लस एफ जैसे लिखा होता है C L R T plus F दबाएंगे तो फाइंड की विंडो खुल के आएगी। उस फाइंड वाली विंडो पे जैसे ही आप अपना नाम, अपने कॉलेज का नाम डालेंगे तो ऐसा हो सकता है कि आपके कॉलेज में बीएड की मान्यता हो, बीटीसी की मान्यता हो, डीएलएड की मान, मान्यता हो और एमएड की मान्यता हो, ऐसा हो सकता है। तो वो जितना भी आपके कॉलेज का नाम है सर्च हिस्ट्री में उसमें खुल करके आ जाएगा। आप उसमें देख लें कि आपको बीएड, बीटीसी, डीएलएड या एमएड में कौन सा लेना है। बीएड का लेना है, बीएड पे क्लिक कर दीजिए, डायरेक्ट आपका वहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। ये है बहुत ही आसान तरीका। बाकी दूसरा और भी एक सिस्टम NCTE ने किया हुआ है कि अगर आप चाहें आपकी जो बीएड की डिग्री है उसको अगर वैलिडेट करना चाहते हैं तो वहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है। आप यहाँ पे देखेंगे लिखा है online teacher pupil certificate verification link, online teacher pupil certificate verification link. जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आप अपना नाम लिखेंगे, अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, अपना मोबाइल नंबर और अपनी एक वैलिड ईमेल आईडी डालेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो तुरंत एक ओटीपी आपके मोबाइल पे आएगा, वो ओटीपी उसमें आप डालेंगे तो एक विंडो खुल के आएगी, उस पर आपका डिटेल आ जाएगा कि आपने बीएड कहाँ से किया, किस सत्र में किया, प्रायोगिक और थियरी में आपके कितने नंबर थे, ये सब डाल देंगे, सत्र डाल देंगे। फिर क्लास टेंथ के मार्कशीट की फ़ोटो कॉपी जो है फ़ोटो खींच करके उसमें आपको डालना होगा, जो 200 के बी का डेटा होना चाहिए। फिर आपके बीएड की मार्कशीट को 200 के बी में कन्वर्ट करके उसमें डालना होगा। क्लास, फिर आपका फ़ोटो दो दो सौ के बी में डालना होगा और फिर अपना सिग्नेचर 200 के बी के अंदर करके उसमें डालना होगा। जैसे ही आप उसमें डाल के ओके करेंगे, तुरंत आपको दो सौ रुपये चार्ज के लिए एक विंडो खुल करके आएगी। आप ऑनलाइन दो सौ रुपये काट, कटवा देंगे। उसके 24 घंटे के अंदर, मैक्सिमम टाइम 24 घंटा है, ऑटोमेटिक वेरीफाई आपकी सर्टिफिकेट हो जाएगी, जिस पे आपका बीएड का सत्र, आपके कॉलेज का नाम, आपका नाम, आपका अनुक्रमांक सब कुछ लिख करके आ जाएगा और एक सर्टिफाइड पेज खुल करके आ जाएगा जेपीजी फाइल में। आप उसको वहाँ से प्रिंट आउट कर सकते हैं। तो ये था उनहत्तर हज़ार भर्ती में जो बीएड का अप्रूवल लेटर उसको डाउनलोड करने का तरीका। आप मोबाइल से भी कर सकते हैं, अपने पीसी या लैपटॉप से भी कर सकते हैं, या दो सौ रुपये खर्च करके आप डायरेक्ट अपने बाय डिफ़ॉल्ट अपने मार्कशीट की जो है सॉफ्ट कॉपी भी वहाँ से अप्रूवल वाली ले सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।